अप्रेशन बिग निउज शत्ते समचार खोजने तथे प्रस्तूत गरने रह प्रस्तूत इलाई संतूलित बावने हमर प्रतिक ग्या हो एही प्रतिक ग्या पूरा गरने खरो प्रैसो अप्रेशन बिग निउज जनस्वरकार का हरेक बिशेलामी बिग निउज बनाऊचों और एक बिग निउज को अंत्रकताखो दय दर्शक का गाड़ी अप्रेशन गरचों फरक समचार रा गईरी समचार दिने हमरु प्रयास निरंतर जारीच दर्शक्विन्त परदानमंद्री पुष्वकमाल दाहल प्रचंड चार दिने अउपचारिक भर्मढ को जंब टोली लेरा बुदवार भारत भर्मढ मागाय कचन प्रचंड को यो भर्मढ सनातनी राजनतिक सस्कार पूर निरंतरता मारत हुने हो की एसलि नेपाल भारत समंदलाई नया उच्चाय में पुलावने हो बनने प्रचंड़ाईच पांस मेन अगिने प्रदानमंत्री भयका उनले पहलो भर्मढ भारत के गरने अगोशित योजना लाई उच्च प्राधामिक्ता दियर भर्मढ मागा एकाशन भारत ले कस्तो पर्तिकिरिया दिने हो त्योभने हेर न भागिने छा तरा नेपाल भारत भीज जहिली पनी प्रेम्र संका को समंदर आएकोश सरकार को नेटितोमा फर्केको पांस मेना पची प्रदानमंत्री प अमा मात्रे सिमीद भायमा नेपाल का आवश्यक्तार प्राथामिक्ता संब्धन हुने छैनन एति बेला दुईदेश का समक च्छी बीच सीधे राजनेतिक नेटितोको तवामा संबाद गर्न सकने परिश्थितितिको सिर्जना गर्ने कीशिमको बाता ब्रन तायर गर्ने य नत्र सामानने ब्यापार समझोतार प्रदामंत्री भायपची पईलो विदेश भर्मण भारत बाट गर्ने प्रामपरा कई निर्ण तरता मात्रा होने सा आज हामी इने विश्यमा ओप्रेशन गर्ने साओं कारेकम बीग निउज मा दर्शक्रिंद प्रदामंत्री प्रचंड भारत को चार दिने भर्मण का लागी नया दिली पुए काशन भारत मा रादा प्रदामंत्री प्रचंड बिहबार सब्यांदा बड़ी बेश्त होने जन भर्मण मा होने चलफल समझोतार को मुख्य दिन बिहबार नही हो ब्यान राजगार्ट पुगेर माहत्मा गांधी को समाह दिमा पुस्प गुच्छा अप्रण गरे पसी प्रधानमंत्री ले 11 बज़ेर 5 मिनिट मा हैदराबाद हाउस को निर्गिरी कच्चे मा भारते प्रधानमंत्री नरंद मोधिसंग भेडने ताली करे गुशा तुई प्रधानमंत्री विज आदा घंटा 1-to-1 कुराकानी हुनेशा वने तेस पची दुबै दिसका परतिन्दी मंडल साहिध दुई पची चलफर हुनेशा प्रधानमंत्री पुश्पकमल दहल प्रचंड चार दिने अउपचारिक भ्रमाड का लागी भारत प्रस्थान गरे काशन भारती ये समकक्षी नरेंद्र मोधिको निमंत्र नामा प्रधानमंत्री प्रचंड भारत गये का हुन उनी बुदवार दिवसा एक पचीस बजेको निपाल एरलाइन्स को नियमित उडान बाट भारत प्रस्थान करे का हुन गतपुश दसमा तेस्र पटक प्रधानमंत्री बने पची प्रचंड को योब पैल बिदेस प्रमाड हो चार दिने भ्रमर को लागी भारत पुगे का प्रचंड लाई भारती राजे मंत्री मिनाक्षी लेखिले स्वागत करे की सन प्रधानमंत्री प्रचंड संगे सरकारी सर चालिस निजी उद्योग बेवासाई छेत्रका एक सालिस मिडिया प्रतिनिदी पाच मंत्री डेर दर्जन सचिप तथा सहसाचिब सहभागी भायका सन प्रधानमंत्री प्रचंडले भारती समकक्षी मोधी संग भीबार दिल्ली स्तित हैदराबाद हाउस मा भेट भारता गर देशन। अपराद अनुसंदार मा सहकारी लगायत बिशायमा डेली गेशन लेबल मा सहमाती हुने परराष्ट मंत्री एनपी साउद बताउशन। दिल्ली अवतरंड पस्चात साडे तिन बजे सरदार पटेल मार्गमा रहेको होटल आईटी सी मौर्यमा पुगे का प्रचंडले भारत का बिदेश सचिब बिनाई मोहन क्वात्रार राष्टे सुरक्ष्या सलहाकार अजित डोबल चंग भेट करेकाशन। प्रधानमंत्री को समानमा दिल्ली इस्तित नेपाली दुता वासले आयोजना गरेको रात्री भोजमा प्रचंड सहभागी भायकाशन। एस्ति बिहीबार भिहान साडे दस बजे महात्मा गांदी को समाधी स्तल राजघाट मा पुस्पक गुच्चा अरपडगरन प्रचंड पुग नेशन। तेसपचे हुनी भारतिये प्रधानमंत्री मोदीलाई भिटन 11 बजे हैद्रबाज हाउस को निलगीरी कक्षे मा पुग नेशुची छा। तेसपची प्रतिनदी मंडल इस्तर को बैठक मा दुवई प्रधानमंत्री बसने शन। बारबजे एक्सेंज अफ एग्रिमेंट को कारेक्रम र तेसपची बारबजे र 20 मिनेट मा केही परियोजना को समिक्त उटगाटन र लगतेई समिक्त पत्रकार समेलन हुनेशा। देसपची प्रचंड को सम्मानमा मोदी का तर्फबाट हैद्राबाद हाउसमा दियेको दिवाभोजमा नेपाली डेलिगेशन को सहभागीता रहनेशा। दुई बजे हैद्राबाद हाउस पाट प्रचंड होटल का लागी प्रस्तान गरनेशा। प्रचंडाले उपर राष्टपती जग्दी बधन खड संग चार बजे राष्टपती द्रवपदी मुर्मु संग साड़े चार बजे शिष्टा चार भेट करने कारे सुची चा। बेलुका साड़े पांच बजे नेपाल रभारत का उद्योगी बेवसाई को स्वमिक्त कारेक्रमा प्रचंडा केही बेर उपस्तित होनेशन। प्रदेश का राजेपाल मंगु भाई पटेल संग उनको भेट होनेशन। बड़ी समय बेतित करेरा उनी अपरान चार भजेरा 20 मिनेट मा नेपाल एयर लाइन्स को बिमान बाट काठमांडो का लागी प्रस्तान गरने कारे सुची रहे कुछा। ABC रिपोटर पुष्पा पवडेल काठमांडो। दर्शक गुरिन्द पुष्पक मल दाहल प्रचंडले नेपाल को प्रदानमंत्री का हैसेदले बिगवन्दापनी फारत को भर्मण गरिशेकाशन। उना तए हैसेदमा एती बलॉप्रचंड भारत को भर्मण माचन। पर्दानमंत्र भाय लगते भारत भर्मण को चाहाना देखायका परचंडले एस पटकको भर्मण भीगथ को भणदा फढ्रक यातिहासेख हुने दाबी करते आको शन। एस पटको भर्मण मा जलब विदूद आयो जनार ट्रांस्मिशन लाइन विश्तार पारवहन हवाई उडान लगायत का विशेलाई प्राथामिक्त्यामर आकेर एजन्डा तयर गरिये काशन। भर्मण स अगावई प्रामंत्यले एतियासिक्र उपलब्दी मुलकुने दाविकर्दे आयको भर्मण सांचीकै महत्त्यपुणा बनावने हो वने नेपालकुला भारत बिश देखिदे आयको सीमा समस्याको दिर्गकाली समधान तथा भारत ले अतिकर्मण गरिका नेपाली फिर ताल्यावन सक्णू पर्छा एति गर्न सके भर्मण सांचीकै एतियासिक बन्ने छा थब पर्शन गशेताउंचों केवेर को ब्रेक पच्छी ब्रेक पच्छी स्वागाचा तमाई बीग नियूज मनुँछा दर्शक्विन नेपाल भारत बिश्वास बल्यू बनाउन सीमा समस्या समधान पनी अब धिलाई गर्न होल्ना तरन बद्द बारत बारत पनी सीमा समस्या सुल्जे को सैना अब दुईदिस का परभुद्ध स कि मतले अब ऑप्ठार हुणूपनेकपुने कारन सेना तरह अलेसमा अति धिलाई भई कोष तरह एसमा जत्ती धिलाई भई होच स्यमा त्यसली दुई चिमिकी बीशकषिव को विश्वास बल्यूबनाई अन्योल माँ रहे गोश sla नेपाल रा भारत छिमेकी देश वहकाले समस्या अनेक इछन। इनलाई ततत अवस्तामा सम्हुदन गरनू जत्ती नेपाल को हीद माचा त्यत्ती भारत को पनी हीद माचा। उनता सरकार परमुका हरेक भार्मन मा दसले एशती अपेच्छा गरेक हुँचा। तरह तेरे एशती भार्मन मा नेपाले निरासा हाद लाग पार दाएक। बिगत का आ सफलतालाई बिर्श्यावने रा सफलतालाई सुधित व्रावने गरी एस पाली समती भायमा नेपाल रा भारत को दुपच्चे हीद मातर होने चैना छेत्रे एकतापनी बली होने चैना प्रधानमंत्री प्रचंडर को यो पैलो अउपचारिक भारत प्रामढ हो प्रचंडरले नेपाल को प्रधानमंत्री का हैसियत ले बिगत मा पनी भारत को भ्रमढ गरी शके का शन अईले पुन तेही अहीसियेतामा भ्रमड गरेका हुन। अउपचारिक निमंत्रणामा चौँथो पटक भारत भ्रमड मा जाना लागेका प्रचन्डले यो भ्रमड अइतिहासिक हुने बताई रहेका सन। एस पटक को भ्रमड मा भारत संग को सिमा समस्यात था इपीजी प्रतिवेदन उर्जा ब्यापार लगायत का प्रचन्डले येस पटक को भ्रमड बिगत को भंदा फरक र अईतिहासिक हुने बताई रहेका सन। प्रधान मंत्रीको भारत प्रमड लाई लियेर दुई देशपीच हुने समझवता र एजेंडा के कस्ता होलान भन्ने जन चाहसो बढ़े कुछ नेपाल को हित्मा कस्तो एजेंडा लियेर भारत जानू उचित हुन्चा हुआ उनुपर्च भडे जन चाहसो र राजनितिक ब्रित्मा ठुले चर्चा भाई रहेको अबस्तामा प्रचन्डक की ही नया चलांग मा नहेतुले भारत पुगे का हुन। इस पटक को भ्रमण मा जल बिदूत आईजना ट्रांस्मिशन लाइन विस्तार पार वहन हवाई उडायन लगायत का विशयलाई प्राथामिक्तामा राके र एजेंडा तोय गरिये को सा। दुई मुलुक बिचका सीमा समस्या समाधान गरने विशयलाई पनी प्रामण को प्राथामिक्तामा राकने तयारी शा। शाच्ची के अहित्यासिक बनने चा। केही बर्षदेखी विवाद्र चर्चामा आहेको लिपुलेक र लिम्पियाधुरा चेत्र नेपालले चुच्चे नक्सामा समेटे को छ। सो भुभाग फिर तालेवन सके प्रधानमंत्री को भ्रामड अिथ्यासिक बनन सक्निशा। ततकालीन प्रधानमंत्री केपियोली को समयमा गुमेको लिपुलेक र लिम्पियाधुरा चेत्रलाई समेटे र नेपाल को नक्सा सार्वजनी करियेको थियो। ततर सो छेत्रको भाग नेपाल ले भोग चलन गण सके को साई न। भुभाग नेपाल ले फिरतालें ड़ाएउन सक्नु परसा। एस बिशाय अप्रधानमंत्रीले कसरी कुरा उठावने शन बनेर जनताले रहाका सं। नेपाल रभारत बीच बिविनन समय मा भायको बिदुत ब्यापार सम्जवता पुण रुपमा कारेनाईन मा आये को साइना एसलाई पुणा कारेनाईन को दिशामा लईजाना पहल गर्नो पाने सा एसे गरी नेपाल भारत भी जरहे का समस्या समाधन गन सन दहजार सोरमा गठन भायर दहजार अठारमा तयार भायको प्रबुद्ध समुह ईपीजी को प्रतिविदन भारत ले बुजे को साईना भन्येको सा इसता विशायमा भारत लाई सहमत गरावन आवसेक सा एसे गरी भारत संग हुदे आयको जन्ड़ै पंद्र खर्ब बराबर को ब्यापर घाटा कसरी कम गरावने भन्ये चुनवती नेपाल शामुश यो संग संगाई निर्मार संपन भायको गवतम बुद्ध अंतरास्टे बिमानिस्ताल र पोकरा अंतरास्टे बिमानिस्ताल को पलब्द गरावने बिशाय पनी चुनावती बनेको सा। एस बिशाय मा भारती पक्षेलाई कसरी मनावना सकीन छार नेपाल को हित्मा काम हुना सक्ष भन्ने प्रधानमंत्री का सामू चुनावती कै बिशाय हो। नेपाली उत्पादनलाई बिविन्न नामा दियने निर्यात्मा सास्ती कम गरने ब्यापार घाटा निवनिकरन गरने बिशाय मा चलफल नेपाल सारको अधक्षे को हैसी तामा इसको सम्मेलन गरने की नगरने नगरने भाये सारकलाई आउंदो देनमा के गरने भन्ने भारत्र भारतिये कमपनीले ओगाटेर राखेका जलबिदुत आयजना लगायेत निसकर्ष निकालने गरी पहल गर्ना वार्तामा समाबेस गर्नेपने विशाये हुन। आपसी हितका सम्भाबना पहिलाउने र कर्मचारी तंत्रमा खुमचियेको नेपाल भारत समंधलाई फराकिलो बनावदै राजनेतिक्र नागरिक तहमा विश्तार गर्ने प्रयासुनो जरूरी भाई सकेगोशा। खात्अ पदार्थको आयात निर्यात गर्दा गुलस्तर मापन को प्रबंध मिलाउने जलबायु परिवरतनमा दीपक्षिये साजेधारी गर्ने लगायतका यावत बिशायमा प्रधानमंतिको भ्रामड मा समकคचिसाईत गयीरो गरी छलपल गर्न सकेमा मात्रो प्रधानमं छेत्रिये तहमा हुने प्रभाब रदुई देश बिचको इतिहास देखीको समंधमा पार्ने नकारात्मक असर पर्ने विशाये साजा विशाय हुन। पच्छे लिएको संदर्भमा दुई छिमेकी जिन्द भारतले निकाई चासो क साथ अबलुकन गरी रहेको सेखीन सा। उची रद्रिरता प्रकट गर्दे आये काले, सक्ति राष्ट्रकों चेपुआमा पर्दा अफुलाई पने प्रभाब, लगायत सचेतता पुर्वक इस्ता भ्रमड हरुमा शलफल गरी देशीत को पक्षेमा ल्याउने प्रयास करनो पनी महत्तोपण हुन्छा। अफुलाई कसरी प्रभाबकारी बनाऊना सकिन्चा बनने समंदी तुरुन्तै सार्क इस्तारी चलफल गर्नु पने आवसेक देखिन्चा। तेसका लागी अदक्षेको नाताले प्रचंडले समकक्षी सहीता उपयुक्त बारतला पनी गर्नु पनने सा। नेपाल र भारत समं परिस्तिती निपाल ले भूगनु पारेको सा। तेसका रड प्रधानमंत्री प्रचंडले निपाल को हितका विचायमा गहान रुपले निर्विक्ता का साथ अपना समकक्षीलाई फन्न सक्नु पर्षा। राजितिक द्रिष्टिकों र प्रथामिक्ता का धार्मा परिभा अपसी अंतर समंदको वातवरर निर्मार गर्ने अवस्थामा पनी कमजर हुदे इकैर है कुछा। फिरता ल्यावने विचाये सार्वभोम प्रतिष्टा को विचाये बनाई रहे कासन। एता अईतबार मात्रे भारत ले सार्वजनी करेको अखंड भारत को नक्षाले निपाली बित्तमा चर्चा चुलिये को सा। उनिहरुने यो नक्षाले विच्व को ध्यान आकर्चित गर्येको बताई रहे कासन। अखंड भारत को नक्षाले निपालमा पनी बहस्चिर्जना भायको स। प्रधानमंत्री प्रचन्ड को भारत भ्रमड को संगर्मा उठेको एसबी सैलाई कसरी संबदन हुन्छाता। प्रस्ण जती सहच्छा जबाप उत्ती कई कठीन बनेकुषा। प्रधान मंत्री ले यो समस्या समाधान गर न सके, साच्ची कई भ्रमड ऐत्यासी खुन सक्षा, अन्य था समन्य ब्यापार सम्जवतार प्रधान मंत्री भाय पची पोईलो विदेश प्रमड भारत बाट गरने परम पराकाई नीरंतर ता मात्र होने सा, एबिसी रिपटर प उस्ता पाउडेल, गठ मांडव नेपाली पच्चे बने इनता वास्वाट ठीचे को देखी इंच, एसले धेर जश्तो आमने सामने का बारतार लेन दिन मा नेपाली पच्चे प्राय कमजर होने गरेको छब, एस विला प्रधानमंत्री पर्चंड को भर्मड को सभलता मा, कुनहीं यजनाई वा आयाजना का समंदमा उने सम्झता मात्र होई नन। दुईदेश विचको सीमा विवाद्वा भारत का अरिगेलाई का समंदमा प्रस्णर विरोध गरन पनी प्रदानमंद्री भर्मण में गईरन पर दैन। प्रदानमंद्री परचंड को भर्मण केई पहले ने हुने अपेच्छा नेपाल ले गरेको थियो। विविन्न कारण ले डिलाई वयो। एतिने बेला भारते संग्षत भवन मा राखी को नक्सामा नेपाली भुबाक पनी समावेस गरेर अप्ठेरो अबस्तामा नेपाल ला पटक पटक हेवे काशन। इसता विश्यमा भारत भर्मण मा जान्दा प्रस्ण उठाईने जनमानस को अपेच्छा सम्भवत व्यवहारीक वने न होला। तो एसम प्रकार का व्यवहार परदी कुड़नेतिक सहिलिंग मा असमतिर आपतिर एको जनाओ भने परदानमंद्री परचंडे लगायत भर्मण मा जाने नेपाली पच्छेले हेच की चानु हो दैना। अब नेपाल भारत समंदलाई पनी नया आयाम दिनुपर्छा। एक कैस्यों सताब्दी मा नेपाल भारत जस्ता जनेश्तरमा निकट समंदलाई का मुलुक बिच अविश्वास होईना। सब्धाब्र विश्वास बढ़दानी दुबई पचलाई लाभ हुन्चा। एसका लागी नेपाल ले अगर सता लीनुपरे पनी एजकी चानु हो दैना। एस भर्मण मा नेपाल ले गुमायको अनुभब गरनु नपरे मातरे पनी भर्मण सफलने ठानी नेचा। नेपाल सब्सक्राइब दुनिया विवजाओनी हम रवेन जारी चा। तव पाइबची न्यू संगेर नुला नमस्ते।